सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। इस वीडियो में हम कारक के अगले 50 प्रश्नों के विषय में बात करने वाले हैं। इससे पहले हम कारक से संबंधित 50 प्रश्नों का अध्ययन कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। आइए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, विना इति अव्यस्य योगे का विभक्तयः भवन्ति। विना अव्यय के योग में कौन-कौन सी विभक्तियां होती हैं, तो इसके विषय में हम पिछले वीडियो में भी बात कर चुके हैं। इसके योग में द्वितीया, तृतीया और पंचमी विभक्ति होती हैं। संप्रदाने का विभक्ति, संप्रदान में कौन सी विभक्ति होती है, तो संप्रदाने चतुर्थी, संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, यूपाय दारु इत्यत्र चतुर्थ्या कारणं किम्। इस वाक्य में चतुर्थी विभक्ति का क्या कारण है, तो यहाँ पर कारण है तादर्थ्यम। तादर्थ्य में कि यूप के लिए दारू है, जो लकड़ी है वो यूप के लिए है, तो तादर्थ्य में यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति हुई है। अगला प्रश्न है, द्रुह्य धातु योगे यम प्रति द्रोह तस्मिन् विभक्ति भवति। द्रुह धातु के योग में जिस के प्रति द्रोह हो उसमें कौन सी विभक्ति होती है, तो उसमें होती है चतुर्थी। लेकिन इसके विषय में एक विशेष बात है जिसमें अध्ययन हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं कि अगर द्रुह से पहले उपसर्ग लगा हो तो उसकी फिर कर्म संज्ञा हो जाती है और वहां पर द्वितीया विभक्ति होती है। लेकिन द्रुह धातु के योग में जिसके प्रति द्रोह है उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, वसट इति शब्द प्रयोगे का विभक्ति भवति। तो नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वषट योगाच्च, ये जो विधान है इससे वषट के योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, पर्याप्त अर्थकम अलम शब्दस्य योगे का विभक्ति भवति। पर्याप्त अर्थक अलम शब्द के प्रयोग में होती है चतुर्थी विभक्ति, और अगर अलम शब्द का अर्थ होता है निषेध तो वहां पर होती है तृतीया विभक्ति। जैसे अलम श्रमेण, अलम विवादेन, तो निषेधार्थक अलम शब्द के योग में तृतीया होती है और पर्याप्ति अर्थक जो अलम शब्द है उसके योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, याने चलति तेन प्रस्थितम इत्यत्र चलति इति, चलती में कौन सी विभक्ति है, तो चलती में है सप्तमी विभक्ति। यान के चलने पर तेन प्रस्थितम, उसके द्वारा प्रस्थान किया गया।
अगला प्रश्न है, कर्ता कर्म वाच्ये कश्याम विभक्तौ भवति। कर्म वाच्य में कर्ता जो है वो किस विभक्ति में होता है? तो ये देखिए, ये अगर आपको पता है कि कौन से वाच्य में कौन सा कौन सा कारक उक्त होता है तो आप यहाँ से सामान्य रूप से इस प्रश्न को हल कर पाएंगे। कर्म वाच्य जो होता है उसमें क्रिया जो है कर्म को उक्त करती है और उक्त होने के कारण कर्म होता है वहां पर प्रथमा विभक्ति में और फिर वहां पर कर्ता हो जाता है अनुक्त, क्योंकि क्रिया किसी एक ही कारक को उक्त कर सकती है। तो कर्मवाच्य में वो कर्म को उक्त कर रही है तो वहां पर कर्ता है अनुक्त, और अनुक्त जो कर्ता है उसमें कर्तरीकरणीयो तृतीया सूत्र से तृतीया विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, कर्म पदम कर्मवाच्ये कश्याम विभक्तौ भवति। कर्मवाच्य में कर्म कारक कर्म पद जो है वो कौन सी विभक्ति में होता है? तो वो होता है प्रथमा विभक्ति में। अगला प्रश्न है, प्रमादार्थक धातु योगे का भव, विभक्ति भवति। प्रमादार्थक धातु के योग में होती है पंचमी विभक्ति। अगला प्रश्न है, कर्ता इत्यस्य कियन्तो भेदः के च ते। कर्ता के कितने भेद हैं और वो कौन-कौन से हैं? हालांकि इतना डीप प्रश्न अभी तक पूछा नहीं गया है, लेकिन फिर भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कर्ता पांच होते हैं, कर्ता के पांच भेद होते हैं, स्वतंत्र कर्ता, हेतु कर्ता, कर्म कर्ता, अभिहित कर्ता और अनअभिहित कर्ता। अगला प्रश्न है, कर्म कतिविधम किम च तत्। कर्म कितने प्रकार के होते हैं और वो कौन-कौन से हैं? तो कर्म होते हैं सप्तविधम, सात प्रकार के। इप्सितम कर्म, अनिप्सित कर्म, इप्सित अनिप्सित कर्म, अकथित कर्म, अनअभिहित कर्म, कर्तृकर्म और अभिहित कर्म। तो ये सात प्रकार के कर्म होते हैं। कर्णम कतिविधम तच्च किम। कर्ण कितने प्रकार का होता है और वो कौन-कौन सा है? तो कर्ण दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है बाह्य कर्ण और दूसरा होता है अभ्यंतर कर्ण। संप्रदानम कतिविधम किम च तत्। संप्रदान कितने प्रकार का होता है और वो कौन-कौन सा है? तो संप्रदानम त्रिविधम, तीन प्रकार का होता है, प्रेरक संप्रदान, आनुमंत्रिकम और अनिराकर्तृक संप्रदान। चूंकि इन चारों के विषय में इतनी प्रसिद्धि नहीं है तो इनसे संबंधित प्रश्न पूछा नहीं जाता, फिर भी आपको इनका ज्ञान होना चाहिए। अब जो अपादान और अधिकरण है उनके विषय में प्रश्न पूछे जाते हैं। अपादानम कतिविधम तच्च किम। अपादान कितने प्रकार का होता है और वो कौन-कौन से हैं? तो अपादान होता है दो प्रकार का, द्विविधम चलम अचलम चैति, चल अपादान और अचल अपादान। इसके विषय में भी हम वीडियो में बात कर चुके हैं, तो आप वहां से डिटेल देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, अधिकरणम कतिविधम किम च तत्। अधिकरण कितने प्रकार का होता है और वो क्या-क्या है? तो देखिए, सिद्धांत कौमुदी जो है उसके अनुसार चार प्रकार के अधिकरण हैं, लेकिन हम जो लघु सिद्धांत कौमुदी में पढ़ते हैं तो तीन प्रकार के अधिकरणों की बात की गई है। अगला प्रश्न है, अभितः सर्वतः इत्यस्य योगे का विभक्ति भवति। अभितः परितः सर्वतः इनके योग में होती है द्वितीया विभक्ति। अगला प्रश्न है, क्रिया सिद्धे प्रकृष्ट उपकारकः कः कारकः। क्रिया की सिद्धि में जो प्रकृष्ट उपकारक कारक होता है वो कौन सा होता है? साधकतम जो होता है वो क्या होता है? वो होता है करण कारक। इत्थं भूत लक्षण इत्थं भूत लक्षणे इत्यनेन संबद्धः का विभक्ति। इससे संबद्ध कौन सी विभक्ति होती है? तो इस सूत्र से होती है तृतीया विभक्ति। अगला प्रश्न है, कर्ता इत्यस्य इष्टतम कारकः कः भवति। कर्ता का जो इष्टतम कारक होता है वो कौन सा होता है? तो वो होता है कर्म। अगला प्रश्न है, बहि इत्यस्य योगे का विभक्ति प्रयुज्यते। बहि के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है? तो बहि के योग में होता है पंचमी विभक्ति का प्रयोग। अगला प्रश्न है, अव्यय शब्दस्य योगेन कः विभक्ति भवति। अव्यय शब्द के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो उपपद विभक्ति होती है। कति कारकाणि कानि च तानि, कितने कारक हैं संस्कृत में और वो कौन कौन से हैं? तो षट कारकानि, छह कारक माने गए हैं। कर्ता कर्म च करणम च संप्रदानम तथैव च अपादानम अधिकरणम च इत्याहु कारकाणि षट। तो षष्ठी विभक्ति को छोड़कर, संबंध को छोड़कर बाकी सा छह जो हैं वो कारक माने गए हैं। नाना इति शब्दस्य योगे का विभक्ति भवति। नाना शब्द के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया। जुगुप्सा विराम आदि अर्थों में कौन सी विभक्ति होती है? तो जुगुप्सा विराम आदि में होती है पंचमी विभक्ति। अगला प्रश्न है, क्रोध द्रुह्य असूय आदि नाम अर्थयुक्तानाम धातूनाम योगे विभक्ति शात। क्रोध द्रुह्य असूया इत्यादि धातुओं के योग में और इनके समानार्थक धातुओं के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो वो होती है चतुर्थी विभक्ति। मुच धातु योगे का विभक्ति भवति। मुच धातु के योग में कौन सी विभक्ति होती है? पंचमी। उपरी शब्दस्य योगे का विभक्ति, उपरी शब्द के योग में होती है द्वितीया। ऊपरी उपरी अधो अधे इन शब्दों के योग में द्वितीया विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, उदिते सूर्य कमलम विकसति सूर्य पदे का विभक्ति भवेत। इसमें सूर्य पद में कौन सी विभक्ति है? उदिते, इस पद में कौन सी विभक्ति है? उदित होने पर, तो यहाँ पर है सप्तमी विभक्ति। अंतरा शब्दस्य योगे का विभक्ति, अंतरा शब्द के योग में, अंतरा और अंतरेण शब्द के योग में होती है द्वितीया विभक्ति। अगला प्रश्न है, पयामुचे इत्यत्र का विभक्ति अस्ति। पयामुचे इस पद में कौन सी विभक्ति है? तो इसमें है चतुर्थी विभक्ति।
अगला प्रश्न है, बहूनि काव्यानि पठितानि हरिणा, अत्र कर्तृपदे का विभक्ति अस्ति। यहाँ पर कर्ता पद में कौन सी विभक्ति है? तो यहाँ पर कर्ता क्या है? हरिणा, क्योंकि ये कर्मवाच्य है। बहूनि काव्यानि पठितानि, बहुत सारे काव्य पढ़े गए हरि के द्वारा, तो यहाँ पर जो कर्ता है वो अनुक्त है और अनुक्त होने के कारण कर्तरीकरणयोः तृतीया सूत्र से यहाँ पर तृतीया विभक्ति है हरि पद में। अगला प्रश्न है, नमो भगवते वासुदेवाय इत्यत्र किमर्थम चतुर्थी विभक्ति। यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति क्यों हुई है? तो यहाँ पर हुई है नमः के योग में, नमः शब्द योगेन। द्वितीया विभक्ति किम द्योतयति? द्वितीया विभक्ति से क्या द्योतित होता है? तो द्वितीया विभक्ति से होता है कर्म कारक की द्योतना द्वितीया विभक्ति करती है। ग्रामं गच्छन् तृणं स्पृशति इति वाक्ये तृण शब्दे का विभक्ति वर्तते। तृण शब्द में कौन सी विभक्ति है? तो तृण में है द्वितीया विभक्ति। तथा युक्ते अनिप्सितम च, ये जो सूत्र है ये कहता है कि उस इप्सितम से युक्त जो अनिप्सित है उसमें भी कर्म संज्ञा होकर द्वितीया विभक्ति हो जाती है। तो ये जो तृण है, गांव जाते हुए तृण को स्पर्श करता है, इसमें द्वितीया विभक्ति हुई है। दरिद्रः उपवसति इति वाक्ये किम पद पदम प्रयोक्तुम शक्यते। यहाँ पर कौन सा पद प्रयुक्त हो सकता है? तो अगर उपपूर्वक वस धातु हो तो आधार को कर्म संज्ञा हो जाती है, लेकिन अगर अभक्ष्य अर्थ में हो, अर्थात उपवास का तात्पर्य उपवास करना हो, तो वहां पर अधिकरण ही होता है। तो अगर ये उपवास के अर्थ में यहाँ पर उपवस्ती है तो यहाँ पर अधिकरण होकर गृह पद में और फिर बनेगा गृहे। दरिद्र घर में उपवास करता है क्योंकि उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। अगला प्रश्न है, प्रति प्रवचनीय योगे का विभक्ति। जो प्रति है जिसमें कर्म प्रवचनीय संज्ञा की जाती है उसके योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो उसके योग में होती है द्वितीय विभक्ति। अगला प्रश्न है, पादेन खंजः इति वाक्ये तृतीया विभक्ते कारणम किम। इस वाक्य में तृतीया विभक्ति कौन से सूत्र से हुई है, क्या कारण है? तो इसका कारण है अंग विकार। तो इसका विधायक सूत्र है येनांग विकारः। जिस अंग के द्वारा विकृत प्राणी का विकार दिखाया जाता है तो उसमें तृतीया विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, आशीषीनाथः इति सूत्रेण का विभक्ति भवति। इस सूत्र से कौन सी विभक्ति होती है? तो इससे होती है षष्ठी विभक्ति। साधु असाधु प्रयोगे इत्यनेन का विभक्ति उक्ता। साधु और असाधु के प्रयोग में होती है सप्तमी विभक्ति। और ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से अक्सर परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कृष्ण मातुरी साधु मातुल असाधु च, ये जो इसका प्रसिद्ध उदाहरण है। तो साधु और असाधु के योग में प्रयोग में सप्तमी विभक्ति होती है। आख्यान उपयोगे इति सूत्रेण किम भवति। इस सूत्र से क्या होती है? इससे होती है अपादान संज्ञा।
तो नियम पूर्वक जो विद्या स्वीकार की जाती है तो उसमें जो वक्ता होता है उसकी अपादान संज्ञा होती है। अगला प्रश्न है, कर्तृवाच्यस्य कर्ता कारके का विभक्ति। कर्तृवाच्य में कर्ता जो कारक है उसमें कौन सी विभक्ति होती है? तो कर्तृवाच्य में कर्ता उक्त होता है और उक्त होने के कारण कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है। उक्ते प्रथमा ये सूत्र है, जो भी कारक उक्त होगा उसमें निश्चित रूप से प्रथमा विभक्ति ही होगी। अगला प्रश्न है, कर्मवाच्यस्य कर्ता कारके का विभक्ति। ये प्रश्न रिपीट हो गया है तो वही है, कर्मवाच्य में कर्म उक्त होता है इसलिए अनुक्त होने के कारण कर्ता में तृतीया विभक्ति होती है। तो इसका सही उत्तर है तृतीया विभक्ति। कर्तृवाच्यस्य कर्म कारके का विभक्ति। कर्तृवाच्य में कर्म कारक में कौन सी विभक्ति होती है? तो कर्तृवाच्य में कर्ता उक्त होता है तो कर्ता में प्रथमा होती है और अनुक्त कर्म में द्वितीया होती है। कर्मवाच्यस्य कर्म कारके का विभक्ति। कर्मवाच्य में कर्म कारक में कौन सी विभक्ति होगी? तो उसमें होगी प्रथमा। अगला प्रश्न है, भाववाच्यस्य कर्ता कारके का विभक्ति। भाववाच्य में कर्ता कारक में कौन सी विभक्ति होती है? तो भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है तो भाव उक्त होता है वहां पर, तो कर्ता अनुक्त होने के कारण कर्ता में होगी तृतीया विभक्ति। अंतरा अंतरेण युक्ते इति अनेन का विभक्ति। अंतरा और अंतरेण के योग में द्वितीया विभक्ति होती है। तो इस सूत्र से कौन सी विभक्ति हुई है? द्वितीया विभक्ति। क्रुद्ध ध्रुह्य ईर्ष्या असूय अर्थानाम यम प्रति कोपः तत्र का विभक्ति। क्रुद्ध ध्रुह्य ईर्ष्या और असूय अर्थक धातुओं के प्रयोग में जिसके प्रति कोप होता है उसमें होती है चतुर्थी विभक्ति। यहाँ पर ये गलत है, क्रुद्ध ध्रुह्य ईर्ष्या असूय अर्थ में चतुर्थी विभक्ति होती है, लेकिन अगर उस उससे पहले उपसर्ग का अगर प्रयोग हो जाए तो उसमें फिर कर्म संज्ञा होकर द्वितीया ही होती है। तथा युक्तम च अनिप्सितम इति सूत्रस्य उदाहरणं किम? तो इसकी अभी हम पीछे के प्रश्न में बात कर चुके हैं। ग्रामम गच्छन तृणम स्पृशति, ये है तथा युक्तम च अनिप्सितम सूत्र का उदाहरण। पुष्पेभ्यः स्पृह्यति अत्र केन सूत्रेण चतुर्थी विभक्ति। पुष्प से स्पृहा करता है, इस वाक्य में कौन से सूत्र से चतुर्थी विभक्ति हुई है? तो इसका विधायक सूत्र है स्प्रेह स्प्रहि इप्सितः। स्पृह धातु का प्रयोग होने पर जो इप्सित होता है उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। क्रियया यम अभिप्रेति तत् किम। क्रिया के द्वारा जिसको चाहता है उसकी भी संप्रदान संज्ञा होती है और चतुर्थी विभक्ति वहां पर होती है। अगला प्रश्न है, कर्मादीनाम अपि संबंध मात्र विवक्षायाम का विभक्ति। कर्म आदि में भी संबंध मात्र की विवक्षा जब हो तो कौन सी विभक्ति होगी? तो वहां पर होगी षष्ठी विभक्ति।
उपपद विभक्ते का विभक्ति बलीयसी। उपपद विभक्ति से बलवान कौन सी विभक्ति होती है? तो वो होती है कारक विभक्ति। किन्हीं पदों को आश्रित करके, जैसे नमः के योग में चतुर्थी होती है, विना के योग में द्वितीया होती है, तो पदों को आश्रित करके होने वाली जो विभक्तियां हैं वो उपपद विभक्ति होती हैं। और जो कारकों को आश्रित करके विभक्तियां होती हैं, जैसे संप्रदान कारक में चतुर्थी होगी, तो वो होती है कारक विभक्ति। तो अगर ऐसा कोई प्रसंग आ जाए जहां पर दोनों तरह के सूत्रों का विधान हो रहा हो, जहां पर उपपद विभक्ति भी लग रही हो और कारक भी लग रही हो, तो वहां पर कारक विभक्ति करेंगे, क्योंकि वहां पर कारक विभक्ति बलीयसी होती है, बलवान होती है। अगला प्रश्न है, विभक्तयो द्वे प्रकारे के स्तः। विभक्ति कौन से दो प्रकार की होती है? तो कारक विभक्ति और उपपद विभक्ति। कारक विभक्ति ही कम कथ्यते। कारक विभक्ति किसे कहते हैं? तो क्रिया सह संज्ञा सर्वनामयोः प्रत्यक्ष संबंधम स्थापनम एव कारक विभक्ति। क्रिया के साथ जो संज्ञा और सर्वनाम के प्रत्यक्ष संबंध की स्थापना है वही कारक विभक्ति होती है। अर्थात जो क्रिया के प्रति सीधा उपकारक होता है वो कारक होते हैं और उनमें कारक विभक्ति होती है। तो ये सौ प्रश्नों का अध्ययन हमने कारक के विषय में कर लिया है। तो आशा है इनसे आपको सहायता मिलेगी, आप अपनी तैयारी का आकलन कर पाएंगे और विषय का रिवीजन भी इससे कर पाएंगे। तो अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे दूसरे लोगों को भी इसका लाभ हो सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।